Namaskar Doston, जिस Hit And Run Kanoon का पूरे देश के drivers विरोध कर रहे थे, जिस कानून को लेकर drivers, truck drivers सरकार से नाराज थे, अब वो कानून नहीं लागू होने वाला है। Modi सरकार एक बार फिर जनता की ताकत के सामने झुक गई है। पहले किसानों ने और अब truck drivers ने Modi जी को उनके कानून वापस लेने पर मजबूर कर दिया है। दोस्तों, सरकार के एक नए कानून के विरोध में पूरे देश में ट्रकों के पहिए थम गए थे। सरकार ने नया फरमान जारी किया था कि अगर किसी गाड़ी से किसी को टक्कर लग जाती है और घायल की मौके पर मौत हो जाती है तो उस ट्रक ड्राइवर को या उस चालक को 10 साल की सजा और भारी जुर्माना भरना पड़ेगा। चालक इस नए कानून का काफी विरोध कर रहे थे। उनका कहना था कि इसमें कई खामियां हैं जिस पर दोबारा सोचने की जरूरत है, डिस्कशन करने की जरूरत है। truck drivers केंद्र सरकार के इस नए कानून के प्रावधानों को लेकर देश के अलग-अलग हिस्सों में हड़ताल पर चले गए थे। इसकी वजह से कई राज्यों में पेट्रोल, डीजल, फल, सब्जी जैसी जो बेहद जरूरी चीजें हैं वो भी पहुंचाना मुश्किल हो गया था और इसी वजह से इन सभी चीजों के दाम भी बढ़ने लग गए थे। जनता में पैनिक भी बढ़ रहा था कि पेट्रोल डीजल के लिए वो लोग लाइनें लगाने पे मजबूर हो गए थे। मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत 10 राज्यों में पेट्रोल डीजल पंप ड्राई होने की खबर आई थी। फल, सब्जी, दूध, कृषि के सामान की सप्लाई पर भी असर देखने को मिला था। स्थिति और बिगड़ने से पहले ही सरकार ने लेकिन यू टर्न ले लिया। कानून लागू करने से रुकना पड़ गया सरकार को, जिसके बाद हड़ताल वापस लेने पर सहमति भी बन गई। दोस्तों, केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने कहा है कि इस नए कानून को लागू करने का फैसला all India motor transport Congress से बातचीत के बाद ही लिया जाएगा। गृह सचिव भल्ला ने AIMTC और सभी आंदोलनकारी truck drivers से काम पर लौटने की अपील की है। गृह सचिव ने AIMTC के एक प्रतिनिधिमंडल के साथ बैठक के बाद कहा, सरकार ये बताना चाहती है कि ये नए कानून और प्रावधान अभी लागू नहीं हुए हैं। हम ये भी बताना चाहेंगे कि Bharatiya Nyaya Sanhita की धारा 106(2 को लागू करने का निर्णय all India motor transport Congress के परामर्श के बाद ही लिया जाएगा। सरकार ने 10 साल की कैद और जुर्माने के प्रावधान के संबंध में ट्रक चालकों की चिंताओं का संज्ञान लिया है और AIMTC के प्रतिनिधियों के साथ इस पर विस्तृत चर्चा की है। दोस्तों, ये कोई पहली बार नहीं है जब सरकार अपने जल्दबाजी में लिए गए किसी फैसले की वजह से जनता के सामने झुकी हो। इससे पहले देश के किसान भी सरकार के 3 काले कानून वापस करवा चुके हैं और अब जब drivers के आंदोलन ने भी सरकार को दोबारा से सोचने पर मजबूर कर दिया तो लोग वही पुराने दिन याद करने लगे। कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेट ने एक्स पर ट्वीट करके लिखा है कि चरण चुंबकों की बड़ी सांसद है, कल तक चीख चीख कर समझा रहे थे कि Hit And Run Kanoon कितना बढ़िया है, फिर साहेब भाग लिए, अब बेचारे समझाएंगे कि कानून वापस लेना कितना बड़ा मास्टर स्ट्रोक है। श्रीनिवास बीवी ने Modi जी के यू टर्न का एक कार्टून शेयर किया है। ये देखिए, ये वो कार्टून है और इस कार्टून को शेयर करते हुए उन्होंने लिखा है, जरा रुकिए, अभी और झुकना बाकी है। वहीं ऋषि चौधरी गोदी मीडिया को लताड़ते हुए लिख रहे हैं कि इन चरण चुंबकों के पास एक बंदे की स्क्रिप्ट आती है सुबह सुबह उसके बाद दिन भर उस स्क्रिप्ट पर चिल्ला चिल्ला कर मास्टर स्ट्रोक बताते हैं। शाम होते होते एक छप्पन छाती वाला महामानव आता है और माफी मांगकर निकल जाता है। बेचारों की हालत देखने लायक होती है। बड़ी जिल्लत की जिंदगी जी रहे हैं ये लोग। खैर, भले ही सरकार ने जल्दबाजी में Hit And Run Kanoon का फरमान सुनाया हो, लेकिन फिलहाल ये कानून नहीं लागू होने वाला है, ये तो तय है। इस खबर में इतना ही। मेरा नाम है फरीन अंसारी। आप रहे स्वस्थ और मस्त, बस यही है दुआ हमारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।